सो आज हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर Spanning ट्रीज़ की, कि Spanning ट्रीज़ क्या होते हैं और मिनिमम कॉस्ट Spanning ट्रीज़ क्या होता है, ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और कॉस्ट के बारे में देखेंगे, Spanning ट्री में Minimum Spanning ट्री कैसे फाइंड आउट करते हैं ये देखेंगे, और क्यों यूज़ करना है इसको ये भी आगे मैं आप लोगों को समझाने वाला हूँ बहुत ही अच्छी तरह से, एकदम क्लियर कर दूंगा चीज़ों को। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि ये प्रेम है, ठीक है, प्रेम को तो सब लोग जानते हैं यार, प्रेम, ठीक है। और प्रेम का नाम मैंने थोड़ा प्राइम का नाम चेंज करके प्रेम एल्गोरिथम होता है ना, मैंने प्रेम कर दिया उसको, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो प्रेम जो है सिटी टू सिटी बेचारा ट्रैवल करता है यार, घर चलाना होता है उसको, क्या करे वो भी, टू फाइंड हिज प्रेम, ठीक है, घर चलाना नहीं होता सॉरी, उसको प्रेम ढूंढना होता है अपना। और अपने प्रेम को ढूंढने के लिए वो सिटी टू सिटी जाता है। जैसे कि यहाँ पर वो पहले दिल्ली जाता है, दिल्ली में उसको अपना प्यार नहीं मिलता है तो वो चेन्नई जाता है, ठीक है, चेन्नई में भी नहीं मिलता है तो वो कहीं और जाता है, और इतना घूमता है वो कि वो इवन कनाडा भी चला जाता है यार, क्या बताऊँ यार, ठीक है। और घूमता फिरता है, घूमता फिरता है, और घूमते घूमते जो है सोचता है कि शायद मुझे अपना प्यार मिल जाए, और अपना प्यार ढूंढने के लिए वो ये काम करता है, ठीक है। लेकिन वो थोड़ा बहुत समझदार भी है, वो ये नहीं कहता कि भाई मुझे अपना प्रेम मिल जाए और मैं कम से कम पैसों में उसको ना प्राप्त कर पाऊँ, नहीं भाई कम से कम पैसों में प्राप्त होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक मुझे जगह का नाम और लिखना है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एच वाई डी हैदराबाद, ठीक है। तो यहाँ पर एच वाई डी मैंने लिख दिया। अब वो क्या चाहता है, वो कहता है कि यार अगर मैं सारे के सारी सिटीज़ में घूमूंगा अपने प्यार को ढूंढने के लिए तो ये काम मुझे कम से कम कॉस्ट में चाहिए भैया, कम से कम कॉस्ट में, ज़्यादा पैसे नहीं है अपने पास, वो ये बोलता है। और इसलिए उसको चाहिए एक ऐसा एल्गोरिदम जो कम से कम पैसों में उसको पहुंचा दे सारी सिटीज़ में, सारी सिटीज़ भी घूम ले वो, और उसी के साथ साथ पैसे भी उसके कम खर्च हो। फॉर एग्जाम्पल मान लो दिल्ली से कनाडा का टिकट सात रुपीज़, सेवन रुपीज़ का है। अब मुझे कमेंट में ये मत बताना सात रुपये का नहीं है, मुझे पता है, ठीक है। और दिल्ली टू चेन्नई का टिकट मान लो सत्रह रुपये का है। हाँ मुझे ये भी पता है कि यार ये थोड़ा ज़्यादा हो गया दिल्ली टू कनाडा के टिकट के मुकाबले, पर चलता है यार, चला लो, ठीक है। क्या करूँ यार, ऐसे ही हूँ मैं, कुछ भी लिख देता हूँ एग्जाम्पल के नाम पे। फिफ्टी रुपीज़ का चेन्नई टू हैदराबाद का है और कनाडा टू हैदराबाद जो है ज़ीरो है, एकदम फ्री, मुफ्त में जाओ कनाडा टू हैदराबाद, ठीक है। तो ये जो है हमारा ये कॉस्टिंग है, ठीक है। और कॉस्टिंग ये होने के बाद अब किस तरह से जो है प्रेम अपने रूट को टारगेट करेगा, डेफिनेटली वो ये वाला रूट तो लेगा ही लेगा कनाडा टू हैदराबाद, जो कि उसको फ्री में पड़ने वाला है। लेकिन किस तरह से डायनामिक्स होंगी उसकी थिंकिंग की, किस तरह से डायनामिक्स होंगी इन सब चीज़ों की, ये सारी चीज़ें किस तरह से काम करेंगी ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग आगे जाकर जो कि हमने ऑलरेडी पढ़ा, इसको ज़रा सा रिवाइज कर लेते हैं। बहुत ही तेज़, बहुत तेज़ करूँगा रिवीजन, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आप लोगों का। कनेक्टेड ग्राफ क्या होता है कि भाई पाथ है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। जैसे कि अगर मैं ज़ीरो से लेके पाँच तक जाना चाहूँ तो मैं ऐसे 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 चला जाऊँ, ठीक है, ये नहीं होना चाहिए कि मैं जा ही नहीं पा रहा हूँ। तो ये होता है हमारा कनेक्टेड ग्राफ, ठीक है। और उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें नॉन कनेक्टेड ग्राफ्स की, तो उसमें आप लोग कोई ना कोई ऐसे दो पॉइंट्स होते हैं जिनमें एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर आप नहीं जा सकते, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं जल्दी से कंप्लीट ग्राफ की। कंप्लीट ग्राफ का मतलब होता है कि एक सिंपल अनडायरेक्टेड ग्राफ की हर पेयर ऑफ डिस्टिंक्ट वर्टिसेस के बीच में एक एज कनेक्टेड होगी। यानी कि अगर मैं इस ग्राफ में से, इस ग्राफ जी में से कोई भी दो पॉइंट्स उठाऊं, कोई भी दो नोड्स उठाऊं, तो मुझे वो कनेक्टेड मिलने चाहिए, यानी सारे नोड्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। ये है हमारा कंप्लीट ग्राफ, ये हमने देख भी लिया था, ठीक है। अब हम चाहते हैं कि प्रेम ऐसा दिखे और ऐसा दिखे, हम ये नहीं चाहते हैं प्रेम ऐसा दिखे, इसलिए हम प्रेम के लिए कॉस्ट को मिनिमाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो इस बात को समझो। अब यहाँ पर हमने ये देख लिया, हमने ये भी देख लिया था कि Spanning tree क्या होता है, बहुत तेज रिवीजन, सब ग्राफ के बारे में हमने बात की थी। हमने कहा था कि यार ये कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो एक सब ग्राफ Spanning tree होगा, ठीक है। और cost of the spanning tree is a sum of the weights of all the edges in the tree. ये ये नई चीज़ है, ये इस इस चीज़ के बारे में बात करना चाहूँगा, ठीक है। मान लो एक Spanning tree मैं बनाता हूँ और मैं एक काम करता हूँ, पीछे चल के बना ही देता हूँ, ठीक है। इसका एक Spanning tree बना देता हूँ। मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर आने के बाद मैं लिखूँगा ज़ीरो, यहाँ लिखूँगा वन, यहाँ लिखूँगा थ्री, यहाँ लिखूँगा टू, ठीक है। और ये करने के बाद बाय the way मैंने पिछले वाले वीडियो में पता है क्या किया, एक गड़बड़ कर दी थी Spanning tree बनाते वक्त। जो सबसे लास्ट में मैंने क्विज सॉल्व करी थी पिछले वीडियो में, उसमें मैंने एक छोटी सी गड़बड़ कर दी थी जो कि मैंने पिन कमेंट में एड्रेस कर दी। वो मैंने ये कर दी थी, मैंने क्रॉस एजेस यूँ करके बना दी थी इस तरह से, जो कि मुझे नहीं बनानी चाहिए थी, ठीक है। तो वो एक गलती थी वहाँ पर जो कि मैंने पिन कमेंट में एड्रेस कर ही दी थी बात, ठीक है। और ये मैं जल्दी से इसको एक Spanning tree बना रहा हूँ, ठीक है। मान लो मैं ये वाला Spanning tree बना देता हूँ। इस Spanning tree के कॉस्ट की बात की जाए तो क्या होगी, ठीक है। आप लोग देखो, ये सत्रह रुपये में जाते हैं वन से ज़ीरो में, ज़ीरो से थ्री में सात रुपये में जाते हैं, ये ज़ीरो है, तो क्या कॉस्ट हो जाएगी Spanning tree की अगर ये रास्ता अपनाया जाए, सेवनटीन प्लस सेवन, ठीक है, seventeen plus seven plus zero कितना होता है, ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो चौबीस रुपये में ये Spanning tree के अक्रॉस घूमा जा सकता है, ठीक है। कुल मिलाकर बात ये है। और ये कॉस्ट है, कॉस्ट एस वन मैं इसको कर देता हूँ, ठीक है, या कॉस्ट वन कर देता हूँ और इसको मैं एस वन कह देता हूँ। और मान लो मैं एक और Spanning tree बना लूँ, S two zero one two three, और इस बार मैं क्या करूँ, कुछ इस तरह से कनेक्शंस कर दूँ, इस तरह से मैं कुछ इस तरह से अगर कनेक्शंस को कर दूँ।
तो आप लोग यहाँ पर देखोगे कि जो कॉस्ट है वो सात हो जाएगी, फिर इसके बाद सत्रह, फिर इसके बाद पचास, ठीक है? और सात प्लस सत्रह प्लस पचास, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर निकल के आएगा। तो डेफिनेटली एस टू प्रेम नहीं चुनना चाहेगा। प्रेम चाहेगा कि वो कॉस्ट वन इनकर करे, कॉस्ट टू इनकर ना करे। चौबीस रुपये से ज़्यादा ही होने वाली है ये। नीचे कमेंट में बताओ कैलकुलेट करें कॉस्ट टू कितनी होगी, ठीक है? सब लोग कैलकुलेट करो जल्दी से बिना कैलकुलेटर के, ठीक है? चलो आगे बढ़ते हैं यार हम लोग, ठीक है? हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये हमने देख लिया, ये हमने देख लिया, हमने ये देख लिया कि क्या होता है Spanning tree के अंदर। जब हम कॉस्ट की बात करते हैं तो एक कॉस्ट क्या होती है Spanning tree की, ठीक है? ये भी हमने देख लिया। Minimum Spanning tree के बारे में बात करते हैं। Minimum Spanning tree क्या होता है? Minimum Spanning tree का मतलब होता है एक ऐसा Spanning tree जिसकी कम से कम कॉस्ट निकल के आए, ठीक है? मान लो एक हमारे पास ग्राफ है और उस ग्राफ के हमारे पास पाँच स्पैनिंग ट्रीज हमने ड्रॉ किए, उन पाँचों Spanning tree से एसोसिएटेड कुछ ना कुछ कॉस्ट होगी, ठीक है? मान लो हमने एक Spanning tree एस वन बनाया, एक एस टू बनाया, एक एस थ्री, एक एस फोर। मान लो एस वन की कॉस्ट है सौ रुपये, एस टू से जो कॉस्ट निकल के आई वो एक सौ चार रुपये, एस थ्री से पाँच सौ रुपये निकल के आ गई और एस फोर से निकल कर आ गई मान लो चार सौ और एस फाइव से निकल के आ गई दस रुपये। तो ये मेरा Minimum Spanning tree हो गया। इसको मैं एम एस टी कह दूंगा। मैं कहूँगा भाई ये वाला जो Spanning tree बना था इसमें कम से कम कॉस्ट इनकर हो रही थी, इसलिए ये मेरा एम एस टी है, ठीक है? समझ में आ रही है ना बात आप लोग को? तो ये एम एस टी होता है, ठीक है? I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब यहाँ पर ये चीज़ आप लोग देखो कि ये जो Minimum Spanning tree है इसका यूज़ तो समझ में आ ही रहा है हमको, ठीक है? बहुत बहुत ही क्लियरली समझ में आ रहा है। मान लो आपसे मैं कहूँ यार दस ट्रीज, दस ट्रीज नहीं, दस सिटीज़ आप लोग घूमो, ठीक है? और आपको दस सिटीज़ में शादी के कार्ड बांट के आने हैं, ठीक है? अब आप क्या करोगे? दस सिटीज़ में किस तरह से जाओगे, कहाँ से शुरू करोगे, पहले कहाँ पर जाओगे, फिर कहाँ पर जाओगे? अगर मैं आप लोगों को एक ग्राफ दे दूं और मैं कहूँ ये सारी की सारी सिटीज़ एक कंप्लीट ग्राफ है, ठीक है, और ये सारी के सारी एजेस वगैरह कनेक्टेड हैं, नोड्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, तो आप कोई सी भी सिटी से कहीं भी जा सकते हो। और अगर हम बात करें जनरली कहीं से भी कहीं तक हम जा ही सकते हैं। जैसे मान लो मैं अगर चार सिटीज़ ले लूँ, एक सिटी से दूसरी सिटी हम किसी ना किसी पाथ से जा ही सकते हैं, ठीक है? तो ये एक तरह से कनेक्टेड रहते हैं सारे के सारे हमारे जो नोट्स होते हैं, ठीक है? तो आप लोग क्या करोगे, कम से कम पैसों वाला जो पाथ होगा उसको चुनोगे, ठीक है? अगर आपको दिल्ली से जयपुर जाना है तो आप दिल्ली से जयपुर कोलकाता होते हुए नहीं जाओगे, आप डायरेक्टली जाओगे, ठीक है? तो ये बात जो है आपको मालूम है और यही है Minimum Spanning tree, ठीक है? तो ये चीज़ भी हमने देख ली, ठीक है? कोई टेंशन नहीं, बढ़िया से सब समझ में आ रहा है आप लोग को भी और मज़ा आ रहा है अभी तक, ठीक है? आगे बढ़ते हैं स्टोरी में। स्टोरी में एक cost of a spanning tree, मैं यहाँ पर आप लोगों को एक एक्सरसाइज कराना चाहता हूँ इस चीज़ पर। मैं चाहता हूँ आप लोगों को पता चले कि एक Spanning tree की कॉस्ट को किस तरह से निकाला जाता है, ठीक है? तो हम लोग हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर कुछ स्पैनिंग ट्रीज यहाँ पर है, उनको ड्रॉ करेंगे और उसके बाद उनकी कॉस्ट निकालेंगे। तो यहाँ पर ये ग्राफ जी है, ये मेरा ग्राफ जी है, ठीक है? और इस ग्राफ जी के अंदर क्या है, बहुत सारे एजेस हैं और उन एजेस से एसोसिएटेड कॉस्ट है, तो मैं क्या करूँगा, कुछ Spanning ट्रीज बनाऊंगा, तीन Spanning ट्रीज बनाऊंगा। एक तो मैं यहाँ पर ज़ीरो वन, सबसे पहले तो मैं नोट्स नोट्स बना लेता हूँ इस तरह से, कुछ इस तरह से मैं बना लेता हूँ नोट्स। ये मेरा एस वन हो जाएगा Spanning tree वन। फिर इसके बाद यहाँ पर मैं कुछ कनेक्शंस बना दूंगा और मेरा Spanning tree टू हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर एक बना दूंगा मैं ज़ीरो वन थ्री टू, ठीक है। और मुझे बेसिकली क्या करना है, इस तरह से जोड़ देना है, ठीक है। ऐसे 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 जोड़ दिया एक बार, एक बार इधर मैं खाली छोड़ देता हूँ और एक बार ऊपर खाली छोड़ दूंगा, ठीक है। ये मेरे Spanning ट्रीज बन गए तीन, ठीक है। अब मुझे इनकी कॉस्ट निकालनी है एस वन, एस टू और एस थ्री की। कैसे निकलेगी कॉस्ट? बहुत आराम से निकल जाएगी कॉस्ट। मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, ये कॉस्ट लिखूंगा, ये छः है, ये दो है, ठीक है, और ये आठ है, ठीक है, दो आठ और ये आठ है, ठीक है, ये छः है और नीचे वाली पंद्रह है, ठीक है, नीचे वाली कितनी है पंद्रह, तो ये भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। ये हो जाएगी छः प्लस दो प्लस आठ, जो कि हो जाएगी सी वन, जो कि मेरी कॉस्ट वन है, ये सोलह हो जाएगी, ठीक है। सी टू कितनी हो जाएगी मेरी, पंद्रह प्लस आठ प्लस दो, जो कि पच्चीस होता है, क्योंकि आठ दो दस होता है और दस और पंद्रह पच्चीस होता है। बेसिक मैथ क्यों पढ़ा रहा हूँ मैं, पच्चीस, ठीक है। और C three is equal to छः प्लस आठ प्लस पंद्रह, कहीं गलती ना कर बैठूँ मैं, आठ छः होता है चौदह और चौदह पंद्रह होता है उनतीस, ठीक है, ट्वेंटी नाइन। तो जो सी वन है उससे बड़ी निकल के आई सी टू और सबसे बड़ी निकल के आई सी थ्री, यानी कि हम सी थ्री को प्रेफर नहीं करेंगे और सी टू को भी नहीं करेंगे, सी वन को करेंगे। लेकिन अगर हमारे पास सी टू और सी थ्री में से चॉइस हमें मिल जाए तो हम किसको चूज़ करेंगे, हम करेंगे सी टू को चूज़, क्योंकि सी थ्री की कॉस्ट ज़्यादा है, ठीक है, सी थ्री महंगा है, इसलिए हम लोग सी टू को सी टू और सी थ्री में से चूज़ करेंगे, और तीनों में से अगर हमें चॉइस मिल जाए तो हम डेफिनेटली सी वन को ही चूज़ करेंगे, क्योंकि यार काम हो जा रहा है सोलह रुपये में, कोई टेंशन ही नहीं आया तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और आगे यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आप लोग को दिखाऊंगा कि Minimum Spanning Tree किस तरह से बनाया जाता है। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि Minimum Spanning Tree निकालेंगे। हमारे पास एक ग्राफ मौजूद है, ये है हमारा ग्राफ जी, तो इसको मैं ग्राफ जी कह देता हूँ, और इस ग्राफ का हमको निकालना है Minimum Spanning Tree, ठीक है, Minimum Spanning Tree निकालना है। अच्छा, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि कितने Spanning Tree बनेंगे, तो हमारे पास फॉर्मूला था n to the power n minus two, तो n to the power n minus two यानी कि four to the power two यानी कि सोलह। तो यहाँ सोलह Spanning ट्रीज बनेंगे, उनमें से Minimum Spanning Tree कौन सा होगा, कौन सा Minimum Spanning Tree होगा, चलो यार देख लेते हैं। सबसे पहले सारे Spanning ट्रीज बना लेते हैं, ठीक है।
एक Spanning tree तो ऐसा होगा ज़ीरो वन थ्री टू कुछ इस तरह से, ठीक है। एक होगा हमारा ज़ीरो वन थ्री टू कुछ इस तरह से, ठीक है। एक होगा हमारा ज़ीरो वन थ्री टू कुछ आ, किस तरह से, एक बार मैंने नीचे गैप दिया, उसके बाद मैंने इधर गैप दिया, एक बार मैं इधर गैप दूंगा और एक बार मैं ऊपर गैप दूंगा, ठीक है। फिर ज़ीरो वन थ्री टू एक बार ऊपर गैप दूंगा कुछ इस तरह से, ठीक है। तो zero one three two zero one three two zero one three two इस तरह से हमने बना लिए, ठीक है। ये हमारे चार Spanning ट्रीज हो गए, ठीक है। अब और Spanning ट्रीज मैं किस तरह से बना सकता हूँ, मैं क्रॉस एजेस को लेके बना सकता हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि थ्री से ज़ीरो को कनेक्ट किया, ज़ीरो से टू को कनेक्ट किया और वन को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो एक ऐसे बन सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद zero one three two, zero one three two, zero one three two, मैं सारे Spanning ट्रीज यहाँ पर आप लोगों के लिए बनाने वाला हूँ। और मुझे पता है ये थोड़ा सा कम्बरसम है, बट मैं फिर भी बनाऊँगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से बना सकते हैं। Three two zero one three two zero one three two zero one three two, ठीक है। अब यहाँ पर किस तरह से मैं कनेक्शंस करूँगा ये आप लोग देखना। एक बार तो मैंने इस तरह से एन बना लिया, एक बार मैं क्या करूँगा, एक उल्टा एन बनाऊंगा इस तरह से, एक बार एक एन मैं ऐसे बनाऊंगा यानी कि जेड बनाऊंगा, एक बार एक जेड मैं उल्टा बनाऊंगा कुछ इस तरह से, ठीक है। अब ये सारे के सारे मैंने बना दिए कनेक्शंस। अब मैं क्या करूँगा, ऐसे ट्रीज मैंने यहाँ पर बना डाले। अब मैं इनको लेबल करने वाला हूँ, ठीक है, और दूसरे कलर से लेबल करूँगा। मैं इसको ब्लैक से लेबल करूँगा। ये मेरा Spanning tree वन है, ये टू है, ये थ्री, ये फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, ये मेरा नाइन है, ये मेरा टेन है, ये मेरा इलेवन है, ये मेरा ट्वेल्व है, और मैं सोलह तक करूँगा। आपको करना क्या है कि मुझे बताना है कि इन सारे Spanning tree में से मिनिमम कॉस्ट Spanning tree किसका है, और अगर आपने मुझे ये बताया कि सारे के सारे ट्रीज की कॉस्ट कितनी है, यानी कि आप मुझे सी वन से लेकर सी सोलह तक कमेंट में लिख के दिखाते हो, एक दिल दूंगा और गारंटीड दूंगा यार, दिल एक, एक दिल तो ज़रूर दूंगा। और मैं वेट करूंगा और मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर कोई भी सी वन से लेकर सी सिक्सटीन कैलकुलेट करके मुझे दिखाएगा, क्योंकि इससे आपकी डेडिकेशन देखने को मिलेगी और मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मैं एक बार के लिए आप लोगों को सी थर्टीन कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ, शायद थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन लोगों को हो। तो ज़ीरो और टू कनेक्टेड है तो थ्री, थ्री और टू कनेक्टेड है इसलिए फिफ्टीन, फिर उसके बाद थ्री और वन कनेक्टेड है इसलिए वन, ठीक है। तो यहाँ पर ये नाइनटीन आ जाएगा, ठीक है। तो C thirteen is equal to nineteen. एक ये वाली ज़ीरो और टू के कनेक्शन का मुझे कॉस्ट लेना पड़ेगा, थ्री से टू का लेना पड़ेगा, थ्री वन लेना पड़ेगा। तो अगर मैं सी थर्टीन का ब्रेक डाउन लिखूँ तो मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, C thirteen is equal to C thirteen हो जाएगा C zero two plus C two three plus C three one, ठीक है। तो इस तरह से भी हम लोग इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि कॉस्ट कैलकुलेशन आप लोगों को करना आ गया, किस तरह से कॉस्ट कैलकुलेट करते हैं Spanning ट्रीज की। और यार ये सब समझ में आ रहा है आप लोग को, नहीं आ रहा है मुझे बताओ यार जल्दी से, क्योंकि यार अगर आप लोगों को ये सारे प्रोसीजर से चीज़ें समझ में आ रही हैं तो मुझे दिल से बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और आई होप कि आप लोगों के लिए सब बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस, आने वाले वीडियोज़ में देखेंगे प्रेम्स एल्गोरिदम, जिस पे मैंने प्रेम का नाम रखा था। तो ये जो प्रेम्स एल्गोरिदम है, मैंने प्रेम कर दिया था इसको, और क्यों कर रहा हूँ मैं ऐसे ही कर दिया मस्ती में, ठीक है। आने वाले वीडियोस में देखेंगे क्रुस्कल्स एल्गोरिदम भी देखेंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.